विद्यार्ति का आकलन करके लगातार फैसले ले रही है अभी आपने देखा कि पटना में अब 11 बजे के बाद इस्कूल नहीं खुले गए और अगर अगर गर्मी वह एक चीज जान लिए कि विद्यालियों को बंद करना ये सरकार या सिक्षा विभाग की प्राथमिकता नही क्योंकि कुरोना में दो साल पहिल से लगातार विद्यार्तियों की पढ़ाई बाधित होती रही है इसलिए हम रदय से बंद करना नहीं चाहते हैं लेकिन दूसरी तरफ इससे भी जो महत्त पुर्ण बात है कि आखिर छात्रों के स्वास्ट को जोखिम में डालके छात्रों के भविष को जोखिम में डालके तो हम स्कूल नहीं चला सकते हैं गड़मी पर हमारा आपका प्रबंधन विभाग और सिक्षा विभाग हम लोग या पूरे सरकार सब मिलके लगातार बढ़ते गड़मी बढ़ते तापमान का आकलन करते रहते हैं और जैसे ही ये बात हो ज इत्में या छात्रों को लंबे समय तक विद्याले में रखना इन में जैसे अभी फैसला हुआ कि सारे 10-11 बजे से पहले सब हो जाएगा उसी तरीके से अगर इससे भी बढ़ती है गड़मी तो फिर उस हिसाब से फैसला लिया जाएगा